देखिए अगर इस पे conditional formatting लगाना हो तो इसमें ये पता करने के लिए लगा सकते है कि कौन सा product selling जो है किसमें ज़्यादा हुई है या कम हुई है उसके लिए condition दे सकते हैं कैसे देंगे यह दिखाता हूँ होम टैप पे रहिए conditional formatting पे जाए हालाइट से लूल पे चले जाए अब हम ये चाहते हैं कि हम ये पता चल जाए कि अगर कोई selling एक रुपए से ले करके और यहां पर एक हजार रुपए तक जहां भी हुआ हो उसको हालाइट कर दीजिए और यहां पर color आप बदल सकते हैं ये color हो है तो उसको हालाइट नहीं किया है तो यह तरीका है आप conditional formatting का use कर सकते हैं